Good day to all of you. मैं उम्मीद करता हूँ आपने राइटर के बेसिक भाग में राइटर वन और राइटर टू को सही से सीख लिया होगा और आप सभी ने राइटर वन और टू के टेस्ट को पास करने के बाद इस भाग में पहुँचे हैं। यह राइटर का एडवांस भाग है। इस भाग में आपको राइटर के एडवांस ऑप्शन के बारे में सिखाया जाएगा। आप उन ऑप्शन के बारे में सीखेंगे जो बेसिक भागों में नहीं पढ़ाया गया था। आप सभी को इस भाग को ध्यानपूर्वक सीखना होगा। सभी भाग की तरह यह भाग भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। आइए अब राइटर वन और राइटर टू के कुछ ऑप्शन का रिवीजन कर लेते हैं। क्या आप बता सकते हैं डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग का उपयोग क्यों करते हैं? डिफ़ॉल्ट फॉर्मेटिंग एक ऐसा ऑप्शन है जिसकी मदद से आप अपने पैराग्राफ अथवा किसी भी टेक्स्ट पर की गई फॉर्मेटिंग को हटा सकते हैं और फिर बाहर एक नॉर्मल व्यू में दिखाई देता है। क्या आप बता सकते हैं टेबल में स्प्लिट सेल का उपयोग क्यों करते हैं? टेबल में स्प्लिट सेल का उपयोग इसलिए करते हैं क्योंकि आप जब किसी सेल, रो अथवा कॉलम को एक से ज़्यादा भाग में बनाते या बनाना चाहते हैं तो आप स्प्लिट सेल का उपयोग करते हैं। क्या आप बता सकते हैं फाइंड और रिप्लेस ऑप्शन का उपयोग क्यों करते हैं? फाइंड की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट में किसी भी वर्ड को सर्च कर सकते हैं, मतलब ढूंढ सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं चेंज केस का उपयोग क्यों करते हैं? चेंज केस एक ऐसा ऑप्शन है जो टाइप किए हुए पैराग्राफ अथवा लाइन को कैपिटल, स्मॉल, टोगल में कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है? स्टैंडर्ड टूल बार एक ऐसा टूल बार है जिसमें कुछ मेनू के सभी ऑप्शन को देख सकते हैं और उसे शॉर्टकट के रूप में उसका उपयोग कर सकते हैं। क्या आप बता सकते हैं हाइपरलिंक क्या होता है और हाइपरलिंक की फाइल को कैसे ओपन करते हैं? हाइपरलिंक एक ऐसा ऑप्शन होता है जो आपकी उन फाइल्स को एक लाइन के रूप में करने में मदद करता है जिसे आप पेज पर आए हुए लिंक से उस फाइल को ओपन कर सकते हैं। राइटर में हाइपरलिंक की फाइल को ओपन करने के लिए आप एक फिंगर से कंट्रोल के बटन को दबाकर रखते हैं और दूसरी फिंगर से टच पैड अथवा माउस के लेफ्ट बटन को दबाकर हाइपरलिंक की फाइल को ओपन कर सकते हैं। अब आप सभी अपने कंप्यूटर को ऑन करें और बताए गए किसी भी तरीके से राइटर की फाइल को ओपन करें। आइए आज की क्लास को शुरू करते हैं। आइए अब जानते हैं आज की क्लास में क्या सीखेंगे।
आज की क्लास में आप जो सीखेंगे वह कुछ इस प्रकार से हैं। स्टैंडर्ड टूल का उपयोग कैसे करते हैं और स्टैंडर्ड टूल बार के कुछ ऑप्शन जैसे कि new, save, open, document as email, hyperlink और इसके साथ में आप इंडेंट के बारे में सीखेंगे और स्टैंडर्ड फॉर्मेटिंग टूल बार को कैसे लॉक और अनलॉक करते हैं यह भी सीखेंगे। दिए गए पैराग्राफ को टाइप करें। क्या आपने पैराग्राफ को टाइप कर लिया है? अब आप सभी इस पैराग्राफ पर कुछ फॉर्मेटिंग कर लें। आइए अब स्टैंडर्ड टूल बार के कुछ ऑप्शन को एक एक करके सीखना शुरू करते हैं। क्या आप बता सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है? स्टैंडर्ड टूल बार एक ऐसा शॉर्टकट होता है जिसमें मेनू बार के कुछ ऑप्शन होते हैं जिसे आप डायरेक्ट क्लिक करके उपयोग कर सकते हैं। इसे आप अपने अनुसार कस्टमाइज भी कर सकते हैं। अब आप स्टैंडर्ड टूल बार पर बने आइकन के बारे में सीखेंगे। अब स्टैंडर्ड टूल बार पर बने शॉर्टकट आइकन की मदद से फाइल को सेव करें। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए वीडियो की मदद से सीखते हैं कि फाइल को स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से कैसे सेव करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर सेव विकल्प पर लेकर आएँ। यहाँ पर क्लिक करें। जैसे ही क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। उसके बाद आप लोकेशन को सेलेक्ट करें। लोकेशन कि आपको अपने कंप्यूटर के अंदर इस फाइल को कहाँ सेव करना है, डेस्कटॉप पे, डाउनलोड में, डॉक्यूमेंट्स में या और कहीं। आप यहाँ से भी लोकेशन को देख सकते हैं, क्योंकि आपको इस फाइल को डेस्कटॉप पे सेव करना है इसलिए डेस्कटॉप विकल्प को सेलेक्ट करें और उसके बाद फाइल नेम में जो भी आप इस फाइल का नाम देना चाहते हैं वह नाम टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और उसके बाद सेव विकल्प पर क्लिक कर दें। तो इस तरह से आप अपने फाइल को स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से सेव कर सकते हैं। आप इसे टाइटल बार के अंदर चेक कर सकते हैं कि आपका यह फाइल सेव हुआ है अथवा नहीं, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप अपने फाइल को सेव कर सकते हैं। सामने दिए गए चित्र में एक ऑप्शन को रेड कलर से हाईलाइट किया गया है, जो कि न्यू ऑप्शन का है। अब स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से नए पेज को लें। अगर कोई समस्या है तो वीडियो को देखें।
आइए अब वीडियो की मदद से न्यू विकल्प का उपयोग करना सीखते हैं। न्यू विकल्प के लिए आप अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं, न्यू से आप नए पेज को ले सकते हैं। अपने पॉइंटर को न्यू विकल्प पे लेकर आने के बाद यहाँ पे क्लिक करें। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर ओपन ऑफ़िस के जो भी कंपोनेंट्स हैं वह शो हो जाएँगे। यहाँ से आपको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट लेना है, क्योंकि हम राइटर को सीख रहे हैं। तो आप यहाँ से आप राइटर के नए पेज को भी ले सकते हैं स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर से, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से न्यू फाइल को या न्यू पेज को ले सकते हैं। आइए अब स्टैंडर्ड टूल बार के डॉक्यूमेंट एज ईमेल के बारे में सीखते हैं। क्या आप बता सकते हैं डॉक्यूमेंट एज ईमेल से क्या होता है? आप अपने डॉक्यूमेंट को डायरेक्ट राइटर के फाइल से अटैच करके किसी दूसरे यूज़र को ईमेल के द्वारा भेज सकते हैं अथवा उस फाइल को पीडीएफ में भी भेज सकते हैं। आइए अब वीडियो को देख कर सीखते हैं डॉक्यूमेंट एज ईमेल से किसी को ईमेल कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि डॉक्यूमेंट एज ईमेल विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, डॉक्यूमेंट एज ईमेल से आप अपने करंट डॉक्यूमेंट या जो भी आपकी कंप्यूटर के अंदर सेव फाइल है उसे आप मेल कर सकते हैं। इसके लिए आपके पास आउटलुक, माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक का अकाउंट होना चाहिए। डॉक्यूमेंट एज ईमेल करने के लिए आप अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएँ और यहाँ पे क्लिक करें। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नई विंडो ओपन होगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यह माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक का है। इसके उपयोग से आप जिसे भी चाहते हो अपने डॉक्यूमेंट को सेंड करना, आप सेंड कर सकते हैं। जैसे कि नीचे यहाँ पे आपने जो डॉक्यूमेंट सेव किया था वह अटैच के अंदर आ गया और यहाँ पे आपको उस नाम को टाइप करना है या उस ईमेल आईडी को टाइप करना है जिसे आपको इस डॉक्यूमेंट को भेजना है, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। नाम या ईमेल आईडी को टाइप करने के बाद आप चाहें तो सब्जेक्ट भी दे सकते हैं।
और उसके बाद सेंड के विकल्प पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका यह डॉक्यूमेंट जिसे आप सेंड करना चाहते हैं, उसे यह सेंड हो जाएगा। तो इस तरह से आप डॉक्यूमेंट एज ईमेल का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन ओपन का है। क्या आप बता सकते हैं ओपन से क्या होता है? ओपन से आप सेव की हुई फ़ाइल को ओपन कर सकते हैं। ओपन की मदद से कोई भी फ़ाइल को ओपन कर सकते हैं। अब किसी सेव की हुई फ़ाइल को ओपन करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या है तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के उपयोग से किसी फ़ाइल को ओपन कैसे करते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर ओपन विकल्प पर लेकर आएँ और यहाँ पे क्लिक करें। क्लिक करने, जैसे क्लिक करेंगे एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ से आप अपने फ़ाइल के लोकेशन को ढूंढ सकते हैं कि आपका फ़ाइल कौन से लोकेशन पे सेव है। डेस्कटॉप पे है, डाउनलोड पे है, रिसेंट प्लेस में है। डेस्कटॉप विकल्प को सेलेक्ट करें और उसके बाद यहाँ से इसे नीचे स्क्रॉल करके नीचे की तरफ़ लेकर आएँ, ड्रैग करके। अब आप अपने उस फ़ाइल को ढूंढें जिसे आप ओपन करना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप इसे ऊपर या नीचे की तरफ़ भी स्क्रॉल कर सकते हैं या ड्रैग कर सकते हैं। आप अपनी फ़ाइल को सेलेक्ट करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ पे फ़ाइल नेम जैसे आप सेलेक्ट करेंगे आपका यह फ़ाइल नेम यहाँ पे आ जाएगा और उसके बाद उस ओपन लिखे हुए विकल्प पर क्लिक कर दें। अब आपका वह फ़ाइल ओपन हो जाएगा जिसे आप ओपन करना चाहते हैं। तो इस तरह से आप स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से भी अपने फ़ाइल को ओपन कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं एक्सपोर्ट एज पीडीएफ क्या होता है? एक्सपोर्ट एज पीडीएफ से आप अपने डॉक्यूमेंट को पीडीएफ में बदल सकते हैं। पीडीएफ एक ऐसा फॉर्मेट होता है जिससे आपका डॉक्यूमेंट सुरक्षित हो जाता है, उसमें कोई यूज़र कुछ एडिटिंग नहीं कर सकता है। क्या आप बता सकते हैं पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? पीडीएफ का full form portable document format होता है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि राइटर के फाइल को पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के उपयोग से अपने फाइल को पीडीएफ में कैसे कन्वर्ट करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर पीडीएफ विकल्प पर लेकर आएँ, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
यहाँ पे अपने टच पैड या माउस के लेफ़्ट बटन को क्लिक करें, एक बॉक्स ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपने फाइल को सेव करने का लोकेशन देना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप अपने फाइल के लोकेशन को कहीं भी रख सकते हैं, डेस्कटॉप पे, डॉक्यूमेंट्स में, क्योंकि आपको इस फाइल को डेस्कटॉप पे रखना है इसलिए डेस्कटॉप विकल्प को सेलेक्ट करें और उसके बाद फाइल नेम को रखें। यहाँ पे देखें सेव एज टाइप फॉर्मेट जो है पीडीएफ के अंदर दिखाया जा रहा है और उसके बाद सेव पर क्लिक कर दें। जैसे ही सेव पर क्लिक करेंगे आपका यह डॉक्यूमेंट पीडीएफ के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि पीडीएफ में कन्वर्ट हो जाएगा। इसे देखने के लिए आप अपने फाइल को मिनिमाइज करें और अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप लोकेशन पे जाएं। यहाँ पे देखें, जिस नाम से आपने फाइल सेव किया है वह पीडीएफ के अंदर सेव हो जाएगा डेस्कटॉप के ऊपर। इसे ओपन करने के लिए आप अपने टच पैड या माउस के बटन को दो बार क्लिक करें, जिससे कि आपका फाइल ओपन हो जाएगा। आप इसे चेक कर, चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं। इसके अंदर आप अपने कर्सर को रखें और कीबोर्ड की कोई भी की को दबा के देखें, कुछ भी टाइप नहीं हो सकता है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, पीडीएफ के अंदर हम कोई भी चेंजेस नहीं कर सकते हैं या दोबारा से कोई भी टाइपिंग नहीं कर सकते हैं। तो इस तरह से आप तो इस तरह से आप अपने फाइल को पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं। अगला ऑप्शन पेज प्रीव्यू का है। पेज प्रीव्यू की मदद से आप अपने डॉक्यूमेंट को प्रिंट प्रीव्यू में देख सकते हैं। अब आप पेज प्रीव्यू करके दिखाएं। अगर कोई समस्या है तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि पेज इन प्रीव्यू का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, और यहाँ पे क्लिक करें। यह आपका पेज प्रीव्यू विकल्प है। जैसे ही आप पेज प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप अपने पेज की प्रीव्यू को देख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। यहाँ से आप इस पेज के मल्टीपल प्रीव्यू को भी ले सकते हैं, जितना आपको चाहिए आप उसे बढ़ा भी सकते हैं। इस ऑप्शन से आप बुक प्रीव्यू को भी देख सकते हैं।
यहाँ से आप अपने पेज के प्रीव्यू को जूम इन कर सकते हैं। यहाँ से आप अपने पेज के प्रीव्यू को जूम आउट भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ से आप ऑटोमेटिक पेज की साइज़ को भी बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। अगर आपको फुल स्क्रीन करना है तो यहाँ से आप फुल स्क्रीन कर सकते हैं। अगर आपको प्रिंट लेना है तो यहाँ से आप प्रिंट डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। अगर आपको क्लोज करना है तो आप इसे क्लोज भी कर सकते हैं। तो इस तरह से आप पेज प्रीव्यू विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन स्पेलिंग एंड ग्रामर का है। क्या आप बता सकते हैं स्पेलिंग एंड ग्रामर से क्या होता है? स्पेलिंग एंड ग्रामर से आप अपने लिखे वर्ड्स की स्पेलिंग को चेक कर सकते हैं और उसे करेक्ट भी कर सकते हैं। अब आप वीडियो को देखें और सीखें ग्रामर एंड स्पेलिंग का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो की मदद से देखते हैं या सीखते हैं कि स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, इसके लिए आप सभी कुछ वर्ड या कुछ लाइन को टाइप करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जो भी आप गलत वर्ड टाइप करेंगे उसके नीचे रेड कलर का लाइन आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। रेड कलर का लाइन आने से पता चलता है कि हमारा वह स्पेलिंग जो हमने वर्ड्स टाइप किए हैं उसके स्पेलिंग गलत है। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, जितने भी वर्ड हम टाइप कर रहे हैं, ये जो भी सेंटेंस टाइप कर रहे हैं वह उसका स्पेलिंग गलत है। अब इसे ठीक करने के लिए आप अपने उस वर्ड को सेलेक्ट करें और इस स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प को सेलेक्ट करें, यहाँ पे क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे नीचे उससे रिलेटेड कुछ शब्द आ जाएंगे, उनमें से जो भी आपको चाहिए उसे सेलेक्ट करें और फिर चेंज लिखे हुए ऑप्शन पर क्लिक कर दें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद फिर अगला वर्ड रेड कलर से दिखाया जा रहा है, उसके लिए भी कुछ ऑप्शन नीचे आ गए, उनमें से जो भी आपको चाहिए सेलेक्ट करें, चेंज पर क्लिक कर दें।
फिर अगला वर्ड रेड कलर से दिखाया जा रहा है, उसे चेंज करें। फिर अगले वर्ड जो भी आपको चाहिए उसे सेलेक्ट करें। अगर नीचे से कोई चाहिए तो नीचे की तरफ़ इसे ड्रैग कर सकते हैं और वहाँ से चेंज कर सकते हैं इसे। फिर उसके बाद नेक्स्ट वर्ड जो आपका गलत है उसे रेड कलर में दिखा, दिखाया जा रहा है। अब इसमें से जो भी आपको वर्ड चाहिए उसे सेलेक्ट करें और फिर चेंज पर क्लिक कर दें। और उसके बाद जैसे ही कंप्लीट होगा एक बॉक्स आ जाएगा, उस बॉक्स पे ओके पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपने जो लाइन गलत टाइप किया था, जो स्पेलिंग गलत हुए थे, उसके स्पेलिंग को आप ठीक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप स्पेलिंग एंड ग्रामर विकल्प का उपयोग कर सकते हैं। अब आप कट, कॉपी और पेस्ट के बारे में सीखेंगे। क्या आप बता सकते हैं ये तीनों स्टैंडर्ड टूल बार में कहाँ पर होते हैं? सामने दिए गए चित्र में रेड कलर से हाईलाइट किए गए ऑप्शन कट, कॉपी और पेस्ट के हैं। अब आप कॉपी पेस्ट की मदद से पैराग्राफ को कॉपी पेस्ट करके दिखाएँ। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के उपयोग से कॉपी पेस्ट कैसे करेंगे। जैसे कि आप सभी ने कॉपी और पेस्ट मेनू बार और शॉर्टकट कमांड के द्वारा उपयोग किया था, अब आप स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा कॉपी पेस्ट का उपयोग करेंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं, कॉपी करने के लिए हमें उस लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होता है जिसे आप कॉपी पेस्ट करना चाहते हैं। तो सबसे पहले आप सभी अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर कॉपी वाला विकल्प या कॉपी का विकल्प हाईलाइट हो जाएगा और वहाँ पे क्लिक करने के बाद एक बार क्लिक करें कॉपी के विकल्प विकल्प पर और उसके बाद अपने पॉइंटर को वहाँ पे लेकर आएँ जहाँ आप उसे पेस्ट करना चाहते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आप अपने पॉइंटर को वहाँ पे रखें और उसके बाद फिर से अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएँ और पेस्ट विकल्प पर क्लिक कर दें, जिससे कि आपका वह लाइन या पैराग्राफ जिसे आपने कॉपी किया है वह अब पेस्ट हो जाएगा। तो इस तरह से आप स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा भी कॉपी पेस्ट का उपयोग कर सकते हैं।
फिर पैराग्राफ को आधा सेलेक्ट करके कट करें और एक नए पेज को लें, उसमें पेस्ट करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो रही हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो की मदद से सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के उपयोग से कट और पेस्ट कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी ने कट और पेस्ट शॉर्टकट कमांड और एडिट मेनू बार के उपयोग से किया था। अब आप स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा कट और पेस्ट करना सीखेंगे। कट करने के लिए सबसे पहले आप सभी को अपने लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सेलेक्ट आप किसी भी प्रकार की विधि द्वारा कर सकते हैं। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे, स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर कट का ऑप्शन हाईलाइट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो आपने लाइन या पैराग्राफ सेलेक्ट किया है वह कट हो जाएगा, यानी कि हट जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद आप इसे कहीं भी पेस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए आपको किसी और डॉक्यूमेंट या नए राइटर के पेज पे उसे पेस्ट करना है, तो यहाँ से नए पेज को लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। उसके बाद अपने पॉइंटर को क्लिक करें और फिर स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर पेस्ट वाले ऑप्शन पर अपने पॉइंटर को लेकर आएँ, जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, और यहाँ पे क्लिक कर दें, जिससे कि आपका वह पैराग्राफ जिसे आपने कट किया था वह अब दूसरे पेज पर पेस्ट हो जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप किसी भी लाइन या पैराग्राफ को स्टैंडर्ड टूल बार की मदद से कट और पेस्ट कर सकते हैं। अब अंडू और रीडू का उपयोग करके दिखाएँ। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो को देखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि स्टैंडर्ड टूल बार के मदद से अंडू अंडू और रीडू का उपयोग कैसे करते हैं। आप सभी लाइन या पैराग्राफ को सेलेक्ट कर लें और उसके कुछ फॉर्मेटिंग को चेंज कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। सबसे पहले फॉन्ट के स्टाइल को चेंज किया, उसके बाद फॉन्ट के साइज को बढ़ाया, उसके बाद जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आए, यहाँ पे इस पर क्लिक करें। यह अंडू का विकल्प है। दो बार क्लिक करेंगे तो आपके पहले की तरफ फॉर्मेट आ जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है।
इसी तरह से आप अंडू पर क्लिक करते रहें तो वह चेंज होता जाएगा। अगर आपको फिर इसे पहले की तरह लाना है तो आप रीडू का उपयोग कर सकते हैं। इसके लिए अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर रीडू विकल्प पे लेकर आएँ और क्लिक करें। देखें यह चेंज होता जाएगा। एक बार क्लिक किया, आपके फॉन्ट का स्टाइल चेंज हो गया। अगली बार क्लिक करें, फिर से अब आपके फॉन्ट का साइज बड़ा हो गया। तो इस तरह से आप अंडू और रीडू का उपयोग कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, अंडू के द्वारा एक स्टेप, एक एक स्टेप हम पीछे होते हैं और रीडू से एक एक स्टेप आगे की तरफ आते जाते हैं। इस तरह से आप अंडू और रीडू का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन फॉर्मेट पेंट ब्रश का है। क्या आप जानते हैं फॉर्मेट पेंट ब्रश से क्या होता है? फॉर्मेट पेंट ब्रश की मदद से आप किसी लाइन या पैराग्राफ पर हुई वैसे ही फॉर्मेटिंग को दूसरे पैराग्राफ और लाइन पर लगा सकते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कैसे करते हैं। आइए वीडियो को देखकर सीखते हैं कि फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, फॉर्मेट पेंट ब्रश के द्वारा आप किसी भी एक लाइन या पैराग्राफ की जितनी भी आप फॉर्मेटिंग करेंगे, सेम वैसे ही आप दूसरे लाइन या पैराग्राफ पे भी वह फॉर्मेटिंग को ला सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अपने पहले लाइन को सेलेक्ट कर लें और उसके बाद फॉर्मेट पेंट ब्रश के ऑप्शन पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप चाहते हैं कि दूसरी लाइन सेम पहले लाइन की तरह हो तो आप उसे सेलेक्ट कर लें और फिर फॉर्मेट पेंट ब्रश पर क्लिक कर दें। तो देखेंगे कि आपने जो पहला वाला लाइन सेलेक्ट किया था वह सेम फॉर्मेटिंग दूसरे लाइन पे भी आ जाएगा। फिर से आप किसी और लाइन को सेलेक्ट कर लें और उसके बाद फॉर्मेट पेंट ब्रश पर क्लिक करें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। क्लिक करने के बाद फिर उसके बाद किसी और लाइन को सेलेक्ट कर लें, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया दिखाया जा रहा है।
फिर यहाँ पे देखेंगे कि आपकी जो दूसरी लाइन है, उसकी तरह यह लाइन ऑटोमेटिक फॉर्मेट में आ गई। तो इस तरह से आप फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग करेंगे। आइए फिर से किसी और लाइन या पैराग्राफ को फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग करके देखते हैं। जैसे कि वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप इस लाइन को सेलेक्ट करें, उसके बाद फॉर्मेट पेंट ब्रश पे जाएं, यहाँ पे क्लिक करें, फिर आपकी यह अगली लाइन भी सेम वैसे ही आ गई जैसे आपकी पिछली वाली लाइन थी। अब आप इस लाइन को फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग करेंगे। इस लाइन को सेलेक्ट कर लें। सेलेक्ट करने के बाद अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर फॉर्मेट पेंट ब्रश पे लेकर आएं और फिर दूसरी लाइन को सेलेक्ट करें जिसे आप पहले लाइन की तरह फॉर्मेट में लाना चाहते हैं और उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे ही सेलेक्ट करेंगे वह लाइन ऑटोमेटिक पिछली लाइन की फॉर्मेट की तरह हो जाएगी, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। इस तरह से आप फॉर्मेट पेंट ब्रश का उपयोग कर सकते हैं। अगला ऑप्शन हाइपरलिंक का है। क्या आप जानते हैं हाइपरलिंक से क्या होता है? हाइपरलिंक के मदद से आप अपने पेज पर लिंक बना सकते हैं। आप हाइपरलिंक के मदद से एक से ज़्यादा फाइल को लिंक के द्वारा अटैच कर सकते हैं। अब आप हाइपरलिंक लगाकर दिखाएं। अगर कोई समस्या हो तो वीडियो की मदद से सीखें। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि हाइपरलिंक का उपयोग कैसे करते हैं। जैसे कि आप सभी जानते हैं, हाइपरलिंक के द्वारा हम किसी एक फाइल को एक से ज़्यादा फाइल के लिंक बना सकते हैं। जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया दिखाया जा रहा है, हाइपरलिंक का उपयोग आप स्टैंडर्ड टूल बार के द्वारा भी कर सकते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को स्टैंडर्ड टूल बार के अंदर लेकर आएँ, यहाँ पर क्लिक करें। उसके बाद एक बॉक्स ओपन होगा। इस बॉक्स के अंदर आपको डॉक्यूमेंट लिखे हुए विकल्प को सेलेक्ट करना है। उसके बाद अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आना है, क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे एक और बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस बॉक्स के अंदर आप कंप्यूटर के लोकेशन को देख सकते हैं। यहाँ पे आप जहाँ भी आपकी फाइल है उस लोकेशन को ढूंढेंगे या अपने फाइल को ढूंढेंगे और उसे सेलेक्ट करने के बाद ओपन पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आप यहाँ पे टेक्स्ट के अंदर जो भी चाहें टाइप कर सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। टेक्स्ट के अंदर हमने Computer Shiksha को टाइप किया, फिर उसके बाद अप्लाई पर क्लिक कर दिया। जैसे ही अप्लाई पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप देखें कि आपकी जो करंट डॉक्यूमेंट है वहाँ पे Computer Shiksha लिखा हुआ हाइपरलिंक का सिंबल या पाथ या लोकेशन आ गया आपका। अब यहाँ पे आप उसे कंट्रोल के बटन को दबा के रखें, वह फाइल जिसे आपने सेव किया है या लिंक दिया है वह ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से आप हाइपरलिंक का उपयोग कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से सीखें कि स्टैंडर्ड टूल बार को कैसे लॉक और अनलॉक करते हैं और इसके ऑप्शन को कैसे हाइड और शो कर सकते हैं। आइए अब वीडियो की मदद से स्टैंडर्ड टूल बार को लॉक और अनलॉक करना सीखते हैं। जैसे कि आप सभी को वीडियो में दिखाया जा रहा है, स्टैंडर्ड टूल बार को लॉक और अनलॉक करने के लिए आप अपने पॉइंटर को यहाँ पे लेकर आएँ, इस ऑप्शन पर क्लिक करें। उसके बाद यहाँ पे देखें लॉक टूल बार ऑप्शन पे सही का निशान है। जैसे आप उसे क्लिक करेंगे आपका यह स्टैंडर्ड टूल बार लॉक हो जाएगा। यह अभी अनलॉक हो गया। आप इसे यहाँ से पिक करके कहीं भी रख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। फिर इस ऑप्शन पर क्लिक करें और यहाँ पे क्लिक कर दें लॉक टूल बार ऑप्शन विकल्प पे। तो यहाँ पे सही का निशान आ गया। इसका मतलब आपका स्टैंडर्ड टूल बार अब लॉक हो गया। अब इसे आप पिक करके कहीं या पिक करके कहीं नहीं रख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अब आप फॉर्मेटिंग टूल बार को लॉक और अनलॉक करना सीखेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है दिखाया जा रहा है। अभी आपका फॉर्मेटिंग टूल बार अनलॉक है, मतलब यह लॉक नहीं है। इसे आप पिक करके कहीं भी रख सकते हैं।
अब इसे लॉक करने के लिए आप इस ऑप्शन पर क्लिक करें और यहाँ पे लॉक टूल बार पोजीशन पर क्लिक कर दें। तो अब आपका फॉर्मेटिंग टूल बार भी लॉक हो जाएगा। अब इसे आप पिक करके कहीं भी नहीं रख सकते हैं, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। तो इस तरह से आप अपने स्टैंडर्ड टूल बार और फॉर्मेटिंग टूल बार को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं। अगला ऑप्शन डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का है। क्या आप बता सकते हैं डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट से क्या होता है? डिक्रीज इंडेंट से आप लाइन अथवा पैराग्राफ को लेफ्ट साइड से मार्जिन कम कर सकते हैं, इससे लाइन लेफ्ट साइड में आने लगता है। इंक्रीज इंडेंट से आप लाइन पैराग्राफ को राइट साइड से मार्जिन कम कर सकते हैं, इससे लाइन राइट साइड में आने लगता है। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट कैसे करते हैं। आइए अब वीडियो को देखकर सीखते हैं कि डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कैसे करते हैं। इसके लिए आप सभी अपने पॉइंटर को फॉर्मेटिंग टूल बार के अंदर, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, यहाँ पे लेकर आएँ। सबसे पहले आप डिक्रीज इंडेंट का उपयोग करेंगे। जैसे ही आप डिक्रीज इंडेंट पे क्लिक करेंगे तो आपका वह लाइन जहाँ आपका कर्सर होगा वह पीछे के तरफ यानी लेफ्ट के साइड में कम होता जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इंक्रीज इंडेंट का उपयोग करेंगे तो आपका वह लाइन जहां आपका कर्सर है वह पेज के आगे की तरफ यानी राइट साइड में बढ़ता जाएगा, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। अगर आप इसे कम करना चाहते हैं तो आप डिक्रीज इंडेंट का उपयोग करेंगे, जैसे कि आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है। आपको जितना इसे कम करना है उतनी बार आप इसे क्लिक करेंगे। तो इस तरह से आप डिक्रीज इंडेंट के उपयोग से कम कर सकते हैं। अगर आप किसी और लाइन को इंक्रीज और डिक्रीज करना चाहते हैं तो आप अपने पॉइंटर को वहाँ पे लेकर आएँ उस लाइन के पास और क्लिक कर दें और फिर आप उसे इंक्रीज इंडेंट विकल्प पर क्लिक करें तो वह लाइन आगे की तरफ बढ़ती जाएगी। अगर उसे आपको कम करना है तो आप डिक्रीज इंडेंट का उपयोग करेंगे। तो इस तरह से आप डिक्रीज और इंक्रीज इंडेंट का उपयोग कर सकते हैं।
क्योंकि आज की क्लास यहीं पर समाप्त होती है, अब आप कंप्यूटर को शट डाउन करें और राइटर की फाइल को क्लोज करें।
आज की क्लास में आपने सीखा स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है। स्टैंडर्ड टूल के ऑप्शन जैसे कि save, new, open, export as PDF, document as email, hyperlink के साथ साथ टूल बार को लॉक और अनलॉक करना सीखा और इसके साथ साथ फॉर्मेटिंग बार के ऑप्शन जैसे कि डिक्रीजिंग इंडेंट और इंक्रीजिंग इंडेंट के बारे में सीखा और साथ में इसे कैसे लॉक और अनलॉक करना सीखा।